दोस्तों, बादशाह kicchacsudeep साहब की लेटेस्ट रिलीज मूवी यानी कि Vikrant Rona का day eight box office collection final prediction क्या हो गई है भाई इसके आठ दिनों की कमाई, आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे। नेट इंडिया वर्ल्ड वाइड के कलेक्शन के ऊपर बात होगी और कल यानी कि डे सेवन के दिन ऑफिशियल जो कितना है अमाउंट आया उसके बारे में भी हम लोग आज के इस वीडियो में आपको बताएंगे। दोस्तों, इस बात में तो कोई शक नहीं है कि इस मूवी ने फाड़ू ट्रमेंडस फैबुलस ओपनिंग ली थी, यानी कि इसका जो ओपनिंग था वो 35 करोड़ के समथिंग था, जो एक कह सकते हैं चमत्कारी आंकड़े थे। किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इस तरीके की ओपनिंग इस मूवी को लगेगी। हालांकि बाद में कुछ गाइस कंट्रोवर्सी भी हुआ, कुछ का कहना है कि ये जो कलेक्शन बताया जा रहा है प्रोड्यूसरों की तरफ से ये बिल्कुल ही फेक है, ऐसे कलेक्शन नहीं हुए हैं। अराउंड 25 या 26 करोड़ रुपए ही इसने अपने ऑन डे वन कमाया। लेकिन गाइस सेवरल वेबसाइट की तरफ से जो कलेक्शन सामने आए हैं वो है 35 करोड़ और ये मेरे हिसाब से एक अच्छा कलेक्शन भी है। हालांकि गाइस ये बात भी सोचने वाली है कि ओवरसीज में इस मूवी ने साढ़े तीन करोड़ रुपए ऑन डे वन कमाया था, तो इस तरीके से कलेक्शन कैसे आया और ये बात समझ नहीं आ रही यार ओवरसीज में क्यों नहीं चल रही है मूवी, जबकि हम लोगों ने ये बात काफ़ी सुना है कि इस मूवी को बहुत सारे लैंग्वेज में रिलीज़ किया जा रहा है। पहली पैन वर्ल्ड मूवी थी और ओवरसीज में इस तरीके का हाल। हालांकि काफ़ी सारे लोगों का कहना है कि इस हफ्ते यानी कि कल इस मूवी को और भी कई जगह विदेशों में रिलीज़ किया जाएगा, तो कल से इसके कलेक्शन बढ़ने चालू हो जाएंगे। तो देखेंगे कि क्या है हिसाब किताब, आज के इस वीडियो में जानेंगे। उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट कि हमें सपोर्ट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, let's start. दोस्तों, इसके हम लोग डे आठ यानी कि आज के कलेक्शन के ऊपर बात करें उससे पहले देख लेते हैं कि कल का जो ऑफिशियल कलेक्शन है वो किस तरीके का आया। दोस्तों, कल इसने अपने बॉक्स ऑफिस से 2.98 करोड़ रुपए की कमाई की। जी हाँ गाइस, आप लोग बिल्कुल सही समझ रहे हो, अराउंड थ्री करोड़ रुपए इसने ऑल लैंग्वेज कमाया। कन्नड़ा से 1.65 करोड़, तेलुगु से 50 लाख रुपीस, हिंदी से 61 लाख रुपीस, अगर तमिल की बात की जाए तो 22 लाख रुपीस की कमाई इसने की, यानी कि डे सिक्स से डे सेवन में 15% की कमाई जो गिरी है ये एक नॉर्मल है, मेरे ख्याल से नॉर्मली कमाई गिरी है। और अगर देखें कि सातवें दिन की कमाई नेट इंडिया तो कम है। अगर मैं गाइज आपको बताऊं कि इसकी जो कमाई है डे सेवन की ये ट्रिपल सेवन चार्ली से भी कम है, तो आप लोग बोलेंगे कि यार नहीं यार नहीं ऐसा नहीं हो सकता। हाँ भैया है कम। शुरुआत में इस मूवी ने अच्छी कमाई की, यानी कि शुरुआत के वीकेंड में इस मूवी ने ताबड़तोड़ की कमाई की, तभी ये जो मूवी है मेरे हिसाब से हिट हो पाई। अगर शुरुआत में इसकी कमाई आठ दस करोड़ होती तो शायद ये मूवी एवरेज होती, लेकिन भाई आ, सब लोगों को मूवी हिट ही कराना है तो ये मूवी अपने बॉक्स ऑफिस में वीकेंड में हिट हो चुकी है। और कहीं ना कहीं दोस्तों आपको बता दूं कि शुरुआत के दिनों में लोगों में होड़ होती है कि इस मूवी को सबसे पहले हम ही देखेंगे, तो इस मूवी को काफ़ी सारे फैंस ने ऑलरेडी शुरुआत के वीकेंड में ही करा दिया है भाई साहब सुपर हिट। अभी देखते हैं कि आज के दिन इसके पास मतलब शोज़ कितने बचे हैं और कमाई कितनी हो सकती है। वैसे कल कल का मैं गाइज आपको नेट माफ़ करना, नेट तो बता दिया मैंने आपको, वर्ल्ड वाइड का नहीं बताया कि इसने अपने वर्ल्ड वाइड में कितना कमाया। तो दोस्तों Vikrant Rona का जो total world wide collection gross में ऑन डे सेवन 3.58 करोड़ रुपए का आया है। इसने 3.58 करोड़ रुपए अपने world wide box office collection में ऑन डे सेवन कमाया। टोटल का गाइज अगर मैं आपको कमाई बताऊं कि सात दिनों की कितनी हो चुकी है तो 108.52 करोड़, 108 करोड़ बावन लाख रुपए इसके सात दिनों का world wide box office collection हो चुका है। अभी हिंदी से कितनी कमाई हुई है तो 7.71 करोड़, सात करोड़ इकहत्तर लाख रुपए ही अभी तक की कमाई हुई है। तो जो डर था, जी हाँ गाइस, जो डर था कि ये मूवी हिंदी में फ्लॉप हो जाएगी, ऐसा होता हुआ भी दिखाई दे रहा है। अभी कुछ लोग कह रहे हैं कि जो kicchasudeep ने बीच में हिंदी का कुछ कहा था उसके वजह से ये हो रहा है, तो नहीं भाई साहब, इससे पहले हमने ट्रिपल सेवन चार्ली का देखा, विक्रम, मेजर, वो सभी मूवी ब्लॉकबस्टर थी, लेकिन हिंदी दर्शकों ने नकार दिया। अभी क्यों नकारा, हम लोगों को एक बात पता है, हमको पता है भाई, उन लोगों को धमाक धुमुक धुमुक यानी कि ज़बरदस्त एक्शन मूवी, केजीएफ टाइप की मूवी, ट्रिपल आर टाइप की मूवी, मास एंटरटेनिंग मूवी ही ज़्यादा पसंद है। हालांकि विक्रम में तो था वो सब, लेकिन फिर भी विक्रम क्यों नहीं चला यार, समझ नहीं आया। अभी देखते हैं कि भाई आज के दिन इसके पास कितने शोज़ हैं और कमाई कितनी हो सकती है। देखो भाई साहब, कन्नड़ा में अगर हम लोग टू डी वाले वर्जन का देखें तो बेंगलुरु में इसके पास 167 शोज़ हैं, लेकिन इवनिंग की ऑक्यूपेंसी सिर्फ पाँच परसेंट की रही, बेहद ही कम, बेहद ही मामूली। अगर बात की जाए गाइस इसके थ्री डी वाले वर्जन की तो बेंगलुरु में इसके पास 392 शोज़ हैं और इवनिंग की ऑक्यूपेंसी सेवन परसेंट की रही, बेहद ही मामूली। अगर गाइस हम लोग देखें तेलुगु वाले वर्जन की तो हैदराबाद में इसके टू डी शोज़ है 118 और ऑक्यूपेंसी इसकी इवनिंग की रही 18 परसेंट, अच्छा हिसाब किताब है। अगर देखें इसके थ्री डी वाले वर्जन का हाल तो हैदराबाद में 98 शोज़ हैं, इवनिंग 14 परसेंट की ऑक्यूपेंसी है, ठीक हिसाब किताब है। अगर हिंदी के टू डी वाले वर्जन का देखें, मुंबई में तो 46 शोज़ छः परसेंट की ऑक्यूपेंसी। अगर बात की जाए दिल्ली एनसीआर की तो 46 शोज़ 8 परसेंट की ऑक्यूपेंसी। टू डी को कम रिस्पांस मिल रहा है अगर हम कंपेयर करें थ्री डी से। देखो भाई थ्री डी में मुंबई में 129 शोज़ हैं, जिसमें से 9 कह सकते हैं कि भाई हाउसफुल है, यानी कि फीलिंग फास्ट है, मतलब 9 परसेंट की ऑक्यूपेंसी है। अगर दिल्ली एनसीआर की बात की जाए तो 164 शोज़ में से 9 यहाँ पे भी है, दिल्ली और मुंबई दोनों में 9, यानी कि कम है भाई, कम है। अगर बात की जाए दोस्तों इसके तमिल वाले वर्जन की तो तमिल के चेन्नई में 35 शोज़ में से ऑक्यूपेंसी 27 है, काफ़ी अच्छी ऑक्यूपेंसी है इसके। अगर हम लोग थ्री डी वाले वर्जन की बात करें, वहाँ सिर्फ थ्री डी में इसको लगाया गया था। मुद्दे पे आते हैं कि कमाई कितनी हो सकती है ऑन डे एट। तो गाइस आठवें दिन ये नेट इंडिया में अपने बॉक्स ऑफिस में 2.50 करोड़, दो करोड़ पचास लाख रुपए कमाने वाली है। इस तरीके से इसकी कमाई हो जाएगी पहले हफ्ते की, पहले एक्सटेंड वीक की 66.71 करोड़। जी हाँ गाइस, 66 करोड़ रुपए ये अपने बॉक्स ऑफिस में अब तक कमा चुकी है। साढ़े छियासठ करोड़, यही बोलेंगे ना, पैंसठ, पैंसठ के बाद छियासठ, तो 66 करोड़ रुपए की कमाई इसकी हो गई है। और कह सकते हैं कि यार अगर नेट इंडिया के हिसाब से देखें तो अभी भी ये मूवी अपने बजट तक नहीं पहुंची, दूसरे हफ्ते के ऊपर निगाहें होंगी। अगर वर्ल्ड वाइड की बात की जाए तो अराउंड तीन करोड़ ये अपने वर्ल्ड वाइड में कमा सकती है, यानी कि 111 करोड़ 111 करोड़ रुपए का इसका कलेक्शन वर्ल्ड वाइड का हो जाएगा। और नेट इंडिया में 66.71 करोड़ यानी कि 95 करोड़ से ज़्यादा कमाना है तभी हिट हो पाएगा। अगर हम लोग नेट इंडिया के हिसाब से देखें तो भाई अभी तक हिट नहीं हुई, वर्ल्ड वाइड के लेवल में ये मूवी सुपर हिट का वर्डिक्ट पा चुकी है। आपका क्या है कहना, अपनी राय कमेंट में दो। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।